डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको 12F exercise class 6 से है जो इसको कंप्लीट करवाऊंगा। इसमें हमें सिंपल कुछ नहीं करना है ज़्यादा, सिर्फ polygon के बारे में हमें पता होना चाहिए। polygon क्या होगा, कौन सी शेप को हम polygon कहेंगे, जो सिर्फ स्ट्रेट लाइन से बनी हुई क्लोज स्ट्रक्चर हो। क्लोज मतलब कि जा, क, जा, कहीं से भी हम इस पे पेन चलाना शुरू करें वहाँ पे हम वापस आ सकें, ठीक है, उसको हम बोलेंगे polygon. क्लोज स्ट्रक्चर और स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए सिर्फ उसमें, उसको हम बोलेंगे polygon, ठीक है। अब इसमें हमें बोला गया है कि कौन सी शेप जो है वो polygon है वो बताओ। Give reason if it is not a polygon, और अगर polygon नहीं है तो ये क्या है वो हमें बता दो। polygon वही होगा जो सीधी लाइनों से बनेगा। तो इसमें अगर हम देखें सिर्फ बी और सी ही polygon है, बाकी ए, डी और ई polygon नहीं है। क्यों नहीं है? फर्स्ट वाला जो है उसको हम बोलेंगे कर्व लाइन है, क्योंकि इसके अंदर ये गोलाई वाली लाइन है, इसको बोलेंगे कर्व लाइन की वजह से। फिर ये जो है इट इज़ ए सर्कल, फिर it is an open figure, इसीलिए क्योंकि ये क्लोज नहीं है, है तो सीधी लाइन है इसमें, लेकिन यहाँ से ये ओपन है, तो इसलिए हम यहाँ लिख देंगे it is an open figure. तो कौन कौन से हो गए polygon? बी एंड सी। फिर नेक्स्ट है fill in the blanks. Second question जो है वो हमारा है फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें हमें पूछा गया है if all the side of polygon are equal then it is called a, तो इसको क्या कहा जाता है? रेगुलर polygon. क्या बोलते हैं इसको? रेगुलर। जिसकी सभी साइडें बराबर होंगी उसको बोला जाएगा रेगुलर polygon, रेगुलर polygon, ठीक है। फिर ए फाइव साइडेड, इसके मैं नाम बता देता हूं आपको। थ्री साइड वाला तो आपको पता है ट्रायंगल बोलते हैं, फोर साइड वाले को बोलते हैं Quadrilaterals, फाइव साइड वाले को बोलते हैं pentagon. क्या बोलते हैं? pentagon, ये नोट कर लेना है आपने। सिक्स साइड वाले को बोलते हैं hexagon, ठीक है, hexagon. सेवन साइड वाले को बोलते हैं heptagon, H E P T A G O N, heptagon. Eight side वाले को बोलते हैं octagon, क्या बोलते हैं? octagon, ठीक है। ये कुछ चीजें याद रखनी है। और इनके अगर हमें सम ऑफ एंगल निकालना है, भाई इनके एंगल्स का सम कितना आएगा, तो वो आप कैसे निकाल सकते हो? उसके लिए formula था N minus two multiply one eighty. For example हमें जो है ये पता करना है कि Quadrilaterals के सभी एंगल्स का जोड़ कितना होता है। Quadrilaterals क्या होता है? जिसकी चार साइडें हैं, तो एन की जगह आपने फोर रखना है, तो क्या आएगा? Four minus two मल्टीप्लाई वन एटी, तो फोर में से टू गया, टू मल्टीप्लाई वन एटी, तो ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी। तो हमें पता है ना Quadrilaterals के सभी एंगल का जोड़ कितना होगा, सम कितना होगा, थ्री सिक्सटी डिग्रीज। ऐसे ही pentagon का निकालना है तो five minus two multiply one eighty, ठीक है, और ये आ जाएगा थ्री मल्टीप्लाई वन एटी, तो फाइव फोर्टी। इस तरह से हम यूज कर सकते हैं। तो formula आपने याद रखना है N minus two multiply one eighty. कितनी भी साइड वाले का आपको पूछ लें, आपने क्या करना है, जितनी उसकी साइड होंगी वो यहाँ पे रख देना, उसमें से टू माइनस कर देना है और जो आएगा उसको वन एटी से मल्टीप्लाई कर देना है। नेक्स्ट है फाइव साइडेड polygon. पांच साइड वाले को क्या बोलते हैं, अभी मैंने बताया था pentagon. क्या बोलते हैं, pentagon. तो इसका आंसर आपने देना है P E N T A G O N, pentagon. फिर नेक्स्ट है the sum of angle of heptagon. Heptagon कितनी साइड वाले को बोलते हैं, सेवन। तो वही formula आप लगाएंगे, seven minus two multiply one eighty. Seven में से टू जाएगा तो बाकी बचेगा फाइव मल्टीप्लाई वन एटी, अठारह पंजे नब्बे होता है तो नाइन हंड्रेड ये आ जाएगा। मल्टीप्लाई आपने खुद करके देख लेनी है, तो आंसर आ जाएगा नाइन हंड्रेड डिग्रीज। नेक्स्ट है the number of side of a hexagon. Hexagon की कितनी साइड्स होती हैं, तो इसका आंसर आपने देना है सिक्स। कितनी साइड्स होती हैं, six. If the sum of the angles of a polygon is three sixty, तीन सौ साठ डिग्री वाले को क्या बोलते हैं, Quadrilaterals. क्या बोलते हैं, Quadrilaterals. नेक्स्ट है write the name of the polygon. In polygon के नाम हमें बताने हैं। फर्स्ट वाला जो है इसमें पांच साइड हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो इसको बोलते हैं pentagon. नेक्स्ट वाले में एट साइड है, one two three four five six seven eight, तो इसको बोलेंगे octagon. इसको बोलेंगे ट्रायंगल, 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 और इसको हम बोलेंगे Quadrilaterals, और इसको हम बोलेंगे hexagon. ठीक है, तो ये थी हमारी शेप्स और हमारी एक्सरसाइज 12F।